बच्चों, आज मैं आपको वंशस्थ छंद के विषय में बता रहा हूँ। वंशस्थ छंद के प्रत्येक चरण में भी बारह अक्षर ही होते हैं, परंतु इसके लक्षण की व्याख्या करने से पूर्व मैं चाहूँगा कि आप इस शब्द का अर्थ समझ लें। वंशस्थ यानी वंशे स्थितम वंशस्थम। मेरी दृष्टि में वह छंद जो छंदों की परंपरा में सर्वाधिक दृढ़ हो, लोकप्रिय हो, उसे वंशस्थ कहते हैं। इसी भावना से इसका नामकरण किया गया है। और यह बात इसलिए भी सच है कि संस्कृत के अधिकांश महाकवियों ने कालिदास, भारवी, माघ, श्रीहर्ष, रत्नाकर, इन सबने अपने महाकाव्यों में प्रायः वंशस्थ छंद का ही प्रयोग उन्होंने किया है। इसका लक्षण बड़ा सरल सा है। जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ, जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। अब इसका पहले आप अर्थ समझें। ये कह रहे हैं कि वंशस्थम उदीरितम, उस छंद को वंशस्थ कहा गया है जिसके प्रत्येक चरण में जतौ जरौ, जिसके प्रत्येक चरण में ये चार गण इसी क्रम में आए, जगण, तगण, जगण और रगण। जगण, तगण, जगण और रगण, चार गण आए तो इससे ये स्पष्ट हो जाता है कि चूंकि प्रत्येक गण में तीन ही अक्षर होते हैं, इसलिए चार गुणे तीन यानी प्रत्येक चरण केवल बारह अक्षर का ही होगा। अब जैसा मैंने आपको बताया था कि जतौ जरौ कहते ही आपके मस्तिष्क में यह बात आ जानी चाहिए कि इन गणों का स्वरूप क्या होगा। जैसे जगण है तो जगण कहते ही आपको ख्याल आना चाहिए, स्मृति आनी चाहिए कि जो गुरु मध्यगतः, यानी जगण में गुरुवर्ण बीच में आता है। इसी तरह से जतौ, इसके बाद तगण है, अंत लघुस्तः, तगण उसे कहते हैं जिसमें लघु अक्षर एकदम अंत में आता है। फिर इसके बाद जगण है और अंत में आता है रगण। रगण किसे कहेंगे? र ल मध्य। रगण उसे कहते हैं जिसमें लघु अक्षर बीच में आता है, यानी प्रथम और तृतीय जो है वह दीर्घ होंगे और बीच का जो वर्ण है वो लघु होगा। इस प्रकार जब आपके मन में गणों का स्वरूप आ जाएगा तो आप अपने मन में गुनगुना सकते हैं कि इसका स्वरूप क्या होगा, इस लक्षण, इस इस छंद का स्वरूप क्या होगा। तो जैसे आप केवल एक अक्षर को ले लीजिए, जैसे नकार को आप ले लीजिए, तो नकार को यदि आप वंशस्थ छंद में गाना चाहें तो आप कहेंगे नना नना ना नना नना ननः, ननान नानान ननान नाननः। यानी इसी के आधार पर अब आपको छंद रचना करनी है, इसी के आधार पर आपको वंशस्थ छंद को समझना है। इसका अब एक सुंदर उदाहरण आपको हम देते हैं, महाकवि कालिदास का एक पद्य जो अभिज्ञान शाकुंतल नाटक में आया हुआ है। बड़ा प्रसिद्ध पद्य है और इसको बाद में भी अनेक आचार्यों ने अपने ग्रंथों में उद्धृत किया है। इसमें कहा गया है, भवन्ति नम्रास्तरवः फलोद्गमैः नवाम्बुभिर्दूरविलम्बिनो घनाः अनुद्धता सत्पुरुषा समृद्धिभिः स्वभाव एवैष परोपकारिणाम्। भवन्ति नम्रास्तरवः फलोद्गमैः नवाम्बुभिर्दूरविलम्बिनो घनाः अनुद्धता सत्पुरुषा समृद्धिभिः स्वभाव एवैष परोपकारिणाम। जो व्याख्या मैंने आपको बच्चों बताई पहले, उसके आधार पर आप इसकी परीक्षा करेंगे तो आपको अपने आप अनुभव हो जाएगा कि यह पद्य वंशस्थ छंद में लिखा गया है। भवन्ति नम्रास्तरवः फलोद्गमयी। यदि आप इसको तोड़ तोड़ करके रखना चाहें, यानी तीन तीन अक्षरों में तोड़ करके रखना चाहें, क्योंकि तीन ही अक्षर से तो गण बनता है, तो तीन तीन अक्षरों में तोड़ करके रखना चाहें तो देखिए इस पहले चरण के चार खंड बनेंगे। भवन्ति नम्रास्तरवः फलोद्गमैः, इसके चार भाग होंगे। भवन्ति नम्रास्त रवः फलोद्गमैः, और इन चारों ही गणों को, चारों ही खंडों की यदि आप परीक्षा करें तो आप देखेंगे कि पहला गण जो है ये जगण होगा, दूसरा जो है तगण होगा, फिर तीसरा जगण होगा और अंतिम जो है वो रगण होगा। तो इस प्रकार जो है आप कई प्रकार से इस छंद की परीक्षा कर सकते हैं। जैसा मैंने बताया कि सारे महाकवियों ने संस्कृत में इसी छंद का सर्वाधिक प्रयोग किया है। उसका कारण क्या है? कारण यह है कि एक तो मतलब इस छंद में अक्षरों की न्यूनता नहीं होती है। जैसे उपजाति है, इंद्रवज्रा है, उपेंद्र वज्रा है, तो उसमें ग्यारह अक्षर ही होते हैं। अनुष्टुप में आठ ही अक्षर होता है। लेकिन ये पहला एक ऐसा मानक छंद है, एक ऐसा स्टैंडर्ड स्टैंजा है जिसमें कि बारह अक्षर होते हैं। तो बारह अक्षर होने के कारण जो काव्य का प्रतिपाद्य है वो कुछ ज़्यादा मात्रा में, अधिक मात्रा में कवि जो है व्यक्त कर पाता है। इसीलिए ये छंद बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हुआ प्रयोग की दृष्टि से। तो महाकवि कालिदास ने और भारवी ने इसका प्रयोग किया। महाकवि कालिदास ने तो आ, अपने दोनों ही महाकाव्यों में, रघुवंश में भी और कुमार संभव में भी बहुत आ, जो है डूब करके इसका प्रयोग किया है। एक प्रसंग मैं आपको सुनाना चाहता हूं कि जब पार्वती भगवान शिव की सेवा में विद्यमान हैं और उनको पति रूप में वर्ण करना चाहती हैं, लेकिन देवाधिदेव शिव पार्वती के समक्ष ही काम को जलाकर भस्म कर देते हैं। उस समय बेचारी पार्वती के ऊपर क्या बीतती है, कितना उनको दुख होता है, क्योंकि प्रेम और स्नेह का मूल ही काम है और जब काम को ही उन्होंने भस्म कर दिया तो अब क्या भविष्य रह गया। उस समय पार्वती के हृदय के संताप को महाकवि कालिदास ने अद्भुत ढंग से व्यक्त किया है। वो लिखते हैं, तथा समक्षम दहता मनोभवम पिनाकिना भग्न मनोरथा सती निनिंद रूपम हृदयेन पार्वती प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता, प्रियेषु सौभाग्य फला ही चारुता। अद्भुत पद्य है जिसमें ये बताया गया है, नारी हृदय की वेदना बताई गई है कि वो सौंदर्य किस काम का जो अपने प्रियतम को बांध न सके। निनिंद रूपम हृदय न पार्वती, इसीलिए पार्वती ने अपने रूप सौंदर्य की भर्त्सना की, निंदा की, क्योंकि वह रूप जिस रूप के रहते हुए भी भगवान शिव ने काम को भस्म कर दिया, अब वह निरर्थक हो गया। अच्छा, महाकवि भारवि तो इतने वंशस्थ के प्रेमी हैं कि अपने महाकाव्य का प्रारंभ ही उन्होंने किरातार्जुनीय का प्रारंभ ही उन्होंने इसी छंद से किया। पहला ही उनका पद्य इस प्रकार आया है, श्रियः कुरूणामधिपस्य पालनीं प्रजासु वृत्तिं यमयुङ्क्त वेदितुं सवर्णिलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वनेचरः। श्रियः कुरूणामधिपस्य पालनीं प्रजासु वृत्तिं यमयुङ्क्त वेदितुं सवर्णिलिंगी विदितः समाययौ युधिष्ठिरं द्वैतवने वनेचरः। अब इसी तरह से एक पद्य और जिसमें जो है राजरानी द्रौपदी महाराज युधिष्ठिर को समझाती है, बड़ा प्रसिद्ध पद्य है संस्कृत जगत का। व्रजन्ति ते मूढ़धियः पराभवं, व्रजन्ति ते मूढ़धियः पराभवं, भवन्ति माया विषुयेन मायिनः, प्रविश्य हि घ्नन्ति शठास्तथा विधान् असंवृतांगान् निशिता इवेशवः, असंवृतांगान् निशिता इवेशवः। अब यदि आपसे कोई पूछे कि प्रविश्य ही घ्नन्ति शठास्तथा विधान, इसमें आप वंशस्थ का लक्षण घटित करो तो आप क्या बताएँगे? आपको बताना चाहिए कि देखिए प्रविश्य में प्रलघु है, वी संयुक्ताक्षर के पहले आया हुआ है और स्वयं जो श है वो लघु है, इसलिए जो है ये जगण का लक्षण हुआ। इसी प्रकार प्रत्येक शब्द की आपको व्याख्या करनी चाहिए और ये तभी संभव होगा बच्चों जब आप निरंतर छंद का अभ्यास करेंगे। तो जब आप कोई कविता पढ़ें तो केवल कविता पढ़ करके सुस्ताने मत लगिए, उसको उसका जो है उसकी परीक्षा कीजिए कि इसमें जो है लघु अक्षर कौन है, गुरु अक्षर कौन है। जब इस प्रकार आप करेंगे तो आपका ज्ञान इसमें बढ़ेगा। मैं अंत में आपको एक और महाकवि से परिचित कराता हूं, महाकवि श्रीहर्ष, जिन्होंने कि नैषधीय चरितम नाम का महाकाव्य लिखा। महाकवि श्रीहर्ष ये जयचंद के राजकवि थे, बारहवीं शताब्दी में विद्यमान थे। आप जयचंद को जानते हैं, बड़ा ऐतिहासिक नरेश था जिसने कि कन्नौज में राज्य किया। तो उन्होंने नैषधीय चरितम में नल और दमयंती की प्रेम कथा लिखी है और उसमें पहले ही सर्ग में प्रारंभ में ही एक हंस विलाप प्रसंग आया हुआ है। महाराज नल एक राजहंस को पकड़ लेते हैं और वो राजहंस विलाप करता है कि मेरे घर पर मेरी बूढ़ी माँ है और मेरी पत्नी ने अभी अभी बच्चे को जन्म दिया है, यदि आप मुझको मांस के लिए पकड़ लिए हैं तो इससे ज़्यादा करुणा की बात और क्या होगी, क्योंकि मेरा तो सारा गार्हस्थ्य ही नष्ट हो जाएगा। बड़ा प्रसिद्ध पद्य है और सारे विद्यार्थियों को इसे कंठस्थ रखना चाहिए। मदेक पुत्रा जननी जरातुरा नव प्रसूतिर्वरटा तपस्विनी गतिस्तयोरेष जनस्तमर्दयन्, अहो विधे त्वां करुणारुणद्धिनो। मदेकपुत्रा जननी जरातुरा नवप्रसूतिर्वरटा तपस्विनी। गतिस्तयोरेष जनस्तमर्दयन्, अहो विधे त्वां करुणारुणद्धिनो। महाकवि श्रीहर्ष ने ही एक और बहुत ललित चित्रण प्रस्तुत किया है, जिसमें कि जंगल का दृश्य है, जंगल की शोभा बताई गई है और उसमें उन्होंने कहा है कि जो लताएँ हैं वो पवन के साथ, वायु के साथ किस प्रकार नायक और नायिका के भाव का आचरण कर रही हैं। तो कवि की दृष्टि देखिए इस वंशस्थ छंद में। नवालता गंधवहेन चुंबिता, नवालता गंधवहेन चुंबिता, करम्बितांगी मकरंद शीकरैः दृशा नृपेण स्मित शोभिकुड्मला दरा दराभ्याम दरकम्पिनी पपे, दरा दराभ्याम दरकम्पिनी पपे। आशा है इस व्याख्यान से आपको अन्यान्य छंदों की तरह वंशस्थ का भी अच्छी तरह से ज्ञान हो गया होगा। और मैं चलते चलते ये भी बता दूं कि वंशस्थ छंद में भी केवल चरण के अंत में ही यति होती है, बीच में कहीं रुकना नहीं होता है। और इसका लक्षण मैंने आपको बता दिया कि जतौ तो वंशस्थ मुदीरितम जरौ, चार ही इसमें गण होते हैं, चारों गणों के कारण केवल बारह ही अक्षर इसमें होंगे, चरण के अंत में यति होगी और बहुत ही प्रवाह और बहुत ही ललित पद्य होने के नाते आपको पदे पदे इसका परिचय प्राप्त होगा।